हेलो फ्रेंड्स तो आज मैं बनाऊँगी diwali special में बहुत ही टेस्टी मिठाई। ना इसमें हमें मावा की ज़रूरत है, ना चाशनी बनाने की ज़रूरत है, ना ही इसमें हम घी डालेंगे। बस बहुत ही जल्दी से ये झटपट से बन जाएगी। सिर्फ़ 7 से 10 मिनट में आपको ये मिठाई बना के मैं बताऊँगी कैसे बनाते हैं और घर में जो सामान रखा होगा उसी से बनाएँगे। इस दिवाली आप ज़रूर बनाना है या आपको खाने का मन है मीठा कुछ तो आप इसको बना सकते हो झटपट से। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो इधर हम ले लेंगे डेढ़ कप दूध। दूध आप कोई सा भी ले सकते हो, मतलब फुल फैट वाला या तो नॉर्मली जो होता है वो। तो ये हम दूध ले लेंगे डेढ़ कप, मतलब एक कप और डेढ़ कप से थोड़ा सा कम है, ये ले लेंगे। और इसमें हम डाल देंगे एक कप ये नारियल का पाउडर जो होता है, बुरादा भी जिसको बोलते हैं। और इसमें हम डाल देंगे शक्कर। तो शक्कर मुझे ज़्यादा लग रही थी तो एक कप से थोड़ा सा हम बचा लिए हैं, उसमें नहीं डाले हैं पूरा। और एक कप हम ले लेंगे इधर मिल्क पाउडर, तो वो डाल देंगे और इनको सबको हम मिक्स कर देंगे बस। और हमें इधर कुछ भी डालने की ज़रूरत नहीं है। तो इधर आप इलायची पाउडर वगैरह भी डाल सकते हो, मेरे पास ख़त्म हो गया था, बट ये मैं वीडियो मतलब अचानक से मुझे बनाना था तो मैं बनाने लगी। तो इधर आपके पास इलायची हो ना तो ज़रूर डालना, मैं नहीं डाली थी। तो इसको हम पहले तो मिक्स कर लेंगे, गैस बंद में ही मिक्स करना है। अगर आप गैस चालू करके इसको मिक्स करोगे ना तो बहुत सारी गुठलियाँ वगैरह पड़ जाएँगे, फिर वो बिल्कुल भी हटेगा नहीं, मतलब बहुत ही ज़्यादा टाइम लगेगा। तो ये देखिए मिक्स कर लिए हैं हम, बहुत आसानी से मिक्स हो गया है। अब इधर हम गैस में चढ़ाएंगे और गैस को हम पहले तो थोड़ा तेज करेंगे जिससे गर्म हो जाए, फिर उसके बाद मीडियम फ्लेम में करके और बहुत ही अच्छे से हम, आप देखोगे कि इतने जल्दी से ये ना गाढ़ा होना स्टार्ट हो जाएगा, क्योंकि हम इसमें जो मिल्क पाउडर डाले हैं ना उससे बहुत ही झटपट से ये गाढ़ा होने लगता है। तो इसको हम ऐसे बस चलाते जाएंगे, क्योंकि ये नीचे जाके मिल्क पाउडर जो होता है ना वो नीचे जाके लग जाता है। तो कंटिन्यूस आपको इसको चलाते रहना है, बिल्कुल भी रुकना नहीं है। गैस को थोड़ा सा हम तेज कर दिए थे, मतलब ये देखिए गाढ़ा होना स्टार्ट हो गया है, देख रहे हो आप, गाढ़ा होना स्टार्ट हो गया है। अब देखेंगे आप बहुत ही जल्दी से ये गाढ़ा हो जाएगा। मतलब हमें डो जैसा नहीं चाहिए, डो से हल्का सा मतलब आ, मतलब जैसा डो होता है ना उससे थोड़ा सा कम में हमें चाहिए। तो ये देखिए इतना गाढ़ा हो गया है। अभी आपको दिख रहा होगा इधर थोड़ा सा दूध अलग दिख रहा है और जो नारियल है ना वो थोड़ा सा अलग दिख रहा है, बट अभी इसको हम चलाते रहेंगे। और ये मिठाई इतनी ज़्यादा टेस्टी है ना, इतनी सॉफ्ट, मतलब आप इसको खाओगे ना बिल्कुल मुंह में जाते ही घुल जाएगी। ऐसा लगेगा जैसे आप बना रहे हो मिल्क बर्फी, जो मिल्क केक होता है वो पूरा टेस्ट आपको ना ऐसा ही लगने वाला है, इतना ज़्यादा टेस्टी लगती है। तो ये देखिए कितने अच्छे से दूध पूरा इसका सोख लिया है। अभी और इसको हम थोड़ा सा गाढ़ा करेंगे, थोड़ा सा और कर देते हैं हल्का सा।
तो ये देखिए हो गया है। बस अब इतना ही करने वाले हैं हम इसको। अब इसको हम रख देते हैं साइड में और जिधर हम मतलब मिठाई को हम मतलब सेट करेंगे ना, उसको थोड़ा सा हम ग्रीस कर लेते हैं। तो बटर पेपर गैस को इधर मैं बंद कर दी हूँ और इसको हम रख देते हैं साइड में। और इधर हम बटर पेपर ले लिए थे, उसको हम घी से या तेल से ऐसे ग्रीस कर लिए हैं। तो ये हमारा केक का मोल्ड है, उसमें ही हम डाल रहे हैं। आप मतलब कोई प्लेट या थाली भी ले सकते हो। तो इसमें लेने के बाद ना ये हम पूरा जो मतलब पूरा नहीं डालेंगे, हम आधा डालेंगे। तो क्योंकि मैं दो कलर में बना रही हूँ तो पहले आधा हम इसको डाल के ना ऐसे फैलाएँगे मतलब अच्छे से सेट कर लेंगे। तो ऐसे दबाते हुए तो आप देख रहे हो, ऐसा लग रहा ना जैसे खोवा हो, मावा जिसको बोलते हैं, पूरा ऐसा लग रहा मेवा, मावा जैसे पूरा लग रहा है। आप इसमें ड्राई फ्रूट्स वगैरह भी डाल सकते हो, मैं नहीं डाल रही हूँ। तो ये देखिए सेट हो गया है। अब ये जो बचा हुआ था आधा, इसमें हम डाल देंगे येलो कलर। आप कलर कोई सा भी डाल सकते हो या आप वाइट भी बना सकते हो, मतलब पूरा, बट मैं देखने के लिए थोड़ा सा अच्छा लगे जिसमें, इसलिए मैं इधर दो दो कलर में बना रही हूँ। तो इधर येलो कलर डाल दी हूँ। तो येलो कलर डालने के बाद इसको हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। इसको मिक्स कर लेते हैं। ये देखिए मिक्स हो गया है। अब इसको भी हम डाल देंगे उसी के ऊपर। तो अच्छे से हम फैला देते हैं इसको भी डाल के। तो अच्छे से चारों तरफ से ऐसे फैला देंगे। जो नीचे वाइट वाला था वो थोड़ा ज़्यादा था और ये हम थोड़ा सा ही मतलब लेके इसमें येलो कलर डाल दिए थे, फूड कलर। तो ये देखिए ऐसे अब इसको हम रख देंगे सेट होने के लिए, बाहर ही रखे रहने देंगे। जब हल्का सा ये ठंडा हो जाएगा तो हम फ्रिज में रख देंगे। तो ये देखिए फ्रिज से मैं निकाल ली हूँ, बहुत ही अच्छे से ये सेट हो गया है, हल्का सा टाइट है ऊपर से। तो इसको अब हम साइड से पहले तो ऐसे मतलब हटा लेंगे जिससे ये आसानी से निकल जाए। तो इस दिवाली आप ज़रूर ये ट्राई करना, बहुत ही झटपट से बनने वाली मिठाई है। और कोई अगर गेस्ट भी आ रहे हैं ना आपके यहाँ, तो आप खिलाओगे तो बिल्कुल पहचान नहीं पाएंगे कि आप इसको मतलब घर में बनाए हुए हो। और इतनी मतलब मार्केट में जाओगे आप तो कितनी ज़्यादा महंगी मिलती हैं मिठाइयाँ, और दिवाली वगैरह में तो और ज़्यादा महंगी मिलती हैं। तो ये देखिए मैं ऐसे निकाल ली हूँ। अब इसका बटर पेपर भी हम निकाल लेंगे, तो आराम से निकालेंगे बटर पेपर। बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट बनी हुई है ये जो आ, हमारी मिठाई है। ये देखिए ऐसा लग रहा है जैसे केक हो। बस इसमें हम लगा देंगे चांदी वर्क जो होता है वो लगा देंगे। आप इसको ड्राई फ्रूट्स के साथ भी खा सकते हो या तो ऐसे भी आप इसको मतलब खा सकते हो। तो थोड़ा सा अच्छा लगे जिससे, इसलिए मैं ऐसे चांदी वर्क जो होता है वो लगा देती हूँ अच्छे से चारों तरफ से पूरा। अब इसको हम कट कर लेंगे।
तो आप देख रहे हो कितने आसानी से ये कट हो रही है, बिल्कुल भी टाइम नहीं लग रहा कट होने में। एकदम आराम से इतनी ज़्यादा ये सॉफ्ट बनी है ना कि मतलब आप खाओगे ना तो बिल्कुल ऐसा मुँह में जाते ही बिल्कुल घुल जाएगी, ऐसा मिल्क केक जो होता है बस वैसा ही टेस्ट लगेगा आपको इसका। तो आपको जैसा मतलब कट करना हो, जैसा पसंद हो वैसे आप कट कर सकते हो। मैं इनको ऐसे कट कर रही हूँ इस मिठाई को। ये देखिए, अब ऊपर से मैं थोड़ा सा ऐसे बादाम से डेकोरेट कर दूंगी, गार्निश कर दूंगी थोड़ा सा, जिससे थोड़ा और भी अच्छा लगे। तो ये हमारी जो मिठाई है वो रेडी हो गई है। देखने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी और बहुत ही झटपट बनने वाला, घर के सामानों से आप इसको बना सकते हैं, बहुत ही अच्छी। तो I hope अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक करना, शेयर करना, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना। Okay friends.